नमस्कार, आप देख रहे हैं target with Alok online institute. मैं हूं विवेक मिश्र। 8 PM News Bulletin में आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले आपके लिए एक महत्वपूर्ण सूचना। आप सभी को मालूम है कि संघ लोक सेवा आयोग ने आईएएस 2021 की परीक्षा के लिए तिथियों को घोषित कर दिया है। ऐसे में अब से सिर्फ आठ माह का ही समय आपके पास तैयारी के लिए सुरक्षित है। सिविल सेवा परीक्षा में प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा दोनों ही लिहाज से सामान्य अध्ययन एक बड़ी चुनौती होता है। इसी चुनौती का सामना करने के लिए श्रेष्ठ व अनुभवी शिक्षकों की टीम के साथ TARGET with Alok इंस्टीट्यूट में आईएएस टारगेट ऑनलाइन बैच 10 सितंबर से प्रारंभ हो रहा है। आपकी पूरी तैयारी करवाने के लिए इस बैच की अवधि आठ महीने होगी। हम सिर्फ पढ़ाते नहीं बल्कि प्रशासनिक अधिकारी की तरह सोचने की क्षमता को भी विकसित करते हैं, ताकि बेहतर तरीके से कम समय में प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के लिए सामान्य अध्ययन को तैयार किया जा सके। आलोक सर के कुशल निर्देशन में 1125 घंटे की कक्षा सटीक रणनीति के साथ देश के सर्वश्रेष्ठ विशेषज्ञों की टीम एक मंच पर बहुत ही न्यूनतम शुल्क में। हमारे कक्षा कार्यक्रम में प्रारंभिक परीक्षा के तहत सामान्य अध्ययन एवं सीसेट और मुख्य परीक्षा के तहत सामान्य अध्ययन एवं निबंध शामिल है। यहाँ आपको मिलेगा प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के लिए सभी टॉपिक का विस्तृत कवरेज, सभी टॉपिक अंतर विषयक समझ के साथ मुख्य परीक्षा के लिए लाइव कक्षाएँ, एनिमेशन और पावर पॉइंट तकनीक के साथ प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के लिए अलग-अलग हस्तलिखित एवं सारगर्भित नोट्स, सीसैट की कक्षाओं का संपूर्ण कार्यक्रम, लेखन शैली के लिए विशेषीकृत सत्र, अखिल भारतीय स्तर पर टेस्ट सीरीज सुविधाएँ। तो ज्वाइन करिए आलोक सर के कुशल निर्देशन में आईएएस टारगेट ऑनलाइन बैच। हमारे कार्यक्रम से संबंधित किसी भी जानकारी के लिए नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क करें। और अब खबरों की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले आज की हेडलाइंस पर एक नज़र। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मन की बात कार्यक्रम को जनता ने किया नापसंद, छात्रों को अनदेखा कर खिलौनों पर की चर्चा, मिले पाँच लाख से ज्यादा डिसलाइक, मंथन की है जरूरत। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने जम्मू और कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश के लिए अधिसूचित किया व्यापार के लेन देन का नियम, जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019 की धारा 55 के तहत है प्रावधान। तो चलिए अब बड़ी खबरों के साथ आज के बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रविवार को आकाशवाणी और दूरदर्शन चैनलों के माध्यम से मन की बात कार्यक्रम में देश को संबोधित करते हैं।
इसके अलावा इस कार्यक्रम को कुछ निजी चैनलों, पीआईबी, बीजेपी और पीएम मोदी के यूट्यूब चैनल पर भी देश के नाम पीएम के इस कार्यक्रम को सुना जा सकता है। बीते रविवार यानी 30 अगस्त को पीएम के इस कार्यक्रम को तकरीबन पाँच लाख लोगों ने नापसंद किया। यह बात सामान्य नहीं थी क्योंकि इससे पहले इस कार्यक्रम को लेकर दर्शकों का रवैया इतना नकारात्मक नहीं था। पीएम ने इस बार मन की बात कार्यक्रम की अड़सठवीं कड़ी पेश करते हुए देश के संबोधन में ओणम त्योहार और भारतीय उद्यमियों को खिलौनों के कारोबार में संभावनाएँ तलाशने का सुझाव दिया। स्वदेशी खिलौनों के निर्माण पर जोर देते हुए पीएम मोदी ने कहा कि ग्लोबल टॉय इंडस्ट्री सात लाख करोड़ रुपए से अधिक है, जबकि इस कारोबार में भारत की साझेदारी बहुत कम। प्रधानमंत्री ने डेवलपर्स को भारत में कंप्यूटर गेम्स बनाने का सुझाव देते हुए कहा, हमारे देश में कॉन्सेप्ट और आइडिया हैं, ऐसे में अब वक्त आ गया है कि सभी के लिए लोकल खिलौनों के लिए वोकल होने का वक्त है। कार्यक्रम को नापसंद किए जाने के पीछे का कारण साफ है, क्योंकि पीएम ने लॉकडाउन की भेंट चढ़ चुकी देश की शिक्षा व्यवस्था को नज़रअंदाज करते हुए खिलौना उद्योग की बात की। राहुल गांधी ने ट्वीट कर कहा कि जेईई और नीट के छात्र चाहते थे कि पीएम परीक्षा पर चर्चा करें, लेकिन पीएम ने खिलौनों पर चर्चा की। पीएम मोदी ने अपने पूरे संबोधन के दौरान कहीं भी जेईई और नीट परीक्षाओं का जिक्र तक नहीं किया। आपको बता दें कि 1 सितंबर से जेईई और 13 सितंबर को नीट की परीक्षा को लेकर कोरोना के मद्देनजर छात्र काफी चिंतित हैं। इससे पहले यह परीक्षा दो बार स्थगित हो चुकी है। सर्वोच्च न्यायालय ने भी परीक्षा स्थगित कराने की याचिका को खारिज कर दिया और कहा कि छात्र अपना पूरा साल गंवा देंगे। माननीय सर्वोच्च न्यायालय और सरकार जेईई और नीट की परीक्षा कराने को लेकर तो चौकन्नी नजर आ रही है, लेकिन एनटीपीसी और आरआरसी ग्रुप डी की परीक्षा न तो हमारे सर्वोच्च न्यायालय को दिखाई दे रही है और न ही हमारी सरकार को। सरकार और माननीय सर्वोच्च न्यायालय को इस परीक्षा पर भी ध्यान देने की आवश्यकता है। जम्मू कश्मीर पुनर्गठन के बाद जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019 की धारा 55 के तहत हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्रालय ने जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश के लिए व्यापार के लेन देन के नियमों को अधिसूचित किया है। दरअसल अधिनियम की धारा 55 जम्मू कश्मीर में कार्य आवंटन और विभागों के बीच व्यापार का वितरण और उनकी शक्तियों का प्रावधान करता है। इसके तहत जम्मू कश्मीर में चुनाव, सामान्य प्रशासन, स्कूली शिक्षा, उच्च शिक्षा, कृषि, खनन, गृह, बिजली, लोक निर्माण और आदिवासी मामले जैसे उनतालीस विभाग होंगे। आपको बता दें कि सार्वजनिक व्यवस्था, पुलिस, अखिल भारतीय सेवाएं, भ्रष्टाचार विरोधी कार्य उपराज्यपाल की कार्यकारी शक्तियों के अधीन है।
केंद्र शासित प्रदेश में शांति और अमन चैन को प्रभावित करने वाले मामलों या किसी अल्पसंख्यक समुदाय या अनुसूचित जनजाति और पिछड़ा वर्ग को प्रभावित करने वाले मामलों को मुख्यमंत्री ही सूचित करते हुए सचिव के जरिए उपराज्यपाल के पास प्रस्तुत किया जाएगा। केंद्र और राज्य सरकार के बीच किसी मुद्दे पर विवाद होने की स्थिति में अगर उसे ऐसे मामलों में केंद्र शासित प्रदेश के हस्तक्षेप की आवश्यकता है तो उसे तत्काल मुख्य सचिव के जरिए उपराज्यपाल और मुख्यमंत्री के संज्ञान में लाया जाएगा। अगर उपराज्यपाल और किसी मंत्री के बीच विवाद होता है और एक माह बीतने पर भी अगर कोई समझौता नहीं हो पाता तो उपराज्यपाल के निर्णय को मंत्रिपरिषद स्वीकार कर लेगी। गौरतलब है कि बीते साल 5 अगस्त 2019 को केंद्र सरकार ने संविधान आदेश 2019 के जरिए संविधान के अनुच्छेद 370 के प्रावधानों को रद्द कर दिया था। जम्मू और कश्मीर पुनर्गठन विधेयक 2019 के दो अलग अलग केंद्र शासित प्रदेशों मसलन जम्मू व कश्मीर और लद्दाख में विभाजित करने के लिए पेश किया गया था। आपको बता दें कि जम्मू कश्मीर में विधायिका का प्रावधान है, जबकि लद्दाख में विधायिका का प्रावधान नहीं है। केंद्र सरकार के इस फैसले को लेकर काफी विवाद और विरोध प्रदर्शन भी किया गया। इतना ही नहीं, माननीय सर्वोच्च न्यायालय में जम्मू कश्मीर के विशेष दर्जे को निरस्त करने की संवैधानिक वैधता को चुनौती भी दी गई। इन सब बातों का लाभ उठाते हुए पाकिस्तान ने नया राजनैतिक मानचित्र जारी किया तो चाइना भारत के इस फैसले को अवैध और अमान्य करार देते हुए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में यह मामला उठाया। और अब अंत में कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों पर एक नज़र। हाल ही में किए गए एक अध्ययन में अध्ययनकर्ताओं ने यह दावा किया है कि जलवायु परिवर्तन के कारण महासागरों की अम्लीयता बढ़ने की वजह से महासागरों में कोरल ऑस्टियोपोरोसिस विकसित हो रहा है। अध्ययन में बताया गया कि समुद्री अम्लीयता का ग्रेट बैरियर रीफ और दक्षिण चीन सागर में कोरल प्रजातियों के विकास पर औसत प्रभाव पड़ा है और अगले दशकों में समुद्री अम्लीकरण के बढ़ने से इन प्रभावों में तेजी आएगी। गौरतलब है कि वैश्विक कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन का एक तिहाई हिस्सा समुद्र द्वारा अवशोषित होता है, जिससे समुद्री जल के पीएच वैल्यू में एक यूनिट की गिरावट हुई है। समुद्री अम्लीकरण के रूप में प्रचलित इस घटना से समुद्री जल में कार्बोनेट आयनों की सांद्रता में 20 प्रतिशत तक की गिरावट आई है। इससे कोरल जैसे जीव जोखिम से गुजर रहे हैं, क्योंकि वह अपना कंकाल बनाने के लिए कैल्शियम कार्बोनेट पर निर्भर रहते हैं।
हाल ही में नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री और association of renewable energy agencies of state यानी AREAS के पदेन संरक्षक आर के सिंह ऑनलाइन माध्यम से AREAS के छठवें स्थापना दिवस में शामिल हुए, जहां उन्होंने AREAS की टेलीफोन निर्देशिका जारी करते हुए इसके वेबसाइट का भी शुभारंभ किया। इस समारोह में नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री ने 24 घंटे नवीकरणीय ऊर्जा के लिए नवीकरणीय खरीद दायित्व यानी आरपीओ तंत्र का प्रस्ताव दिया, जिससे देश में बिजली भंडारण को बढ़ावा मिलेगा। आपको बता दें कि AREAS का गठन केंद्रीय नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय की पहल पर आपस में बातचीत करने एवं एक दूसरे के अनुभवों को साझा करने के लिए किया गया था। इसका उद्देश्य प्रौद्योगिकियों एवं योजनाओं के बारे में अपनी सर्वोत्तम कार्य पद्धतियों एवं ज्ञान साझा करना भी है। भारत ने 30 अगस्त को शतरंज ओलंपियाड में इतिहास रचा। ऑनलाइन शतरंज ओलंपियाड में भारत पहली बार विजेता बना। भारत के साथ ही इस फाइनल मुकाबले में रूस को भी संयुक्त रूप से विजेता घोषित किया गया। भारत और रूस को संयुक्त विजेता इंटरनेट कनेक्शन में कमी के कारण चुना गया। दरअसल रूस के साथ खेला जा रहा फाइनल मुकाबला इंटरनेट कनेक्शन टूटने की वजह से पूरा नहीं हो पाया। यह पहली बार है जब FIDE अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ ने ऑनलाइन प्रारूप में ओलंपियाड का आयोजन करवाया है। इस दौरान भारतीय टीम के कप्तान विदित गुजराती, पूर्व विश्व चैंपियन विश्वनाथन आनंद, कोनेरू हम्पी, पी हरिकृष्ण, निहाल सरीन और दिव्या देशमुख द्वारा फाइनल मुकाबले में रूस के खिलाफ फाइनल मुकाबले में भारत का प्रतिनिधित्व किया गया। भारतीय एस्ट्रोनॉट्स यानी अंतरिक्ष यात्रियों को स्पेस में पहुंचाने का मिशन जैसे जैसे पास आ रहा है, वैसे वैसे दुनिया भर के कई देश भारत को अलग अलग तरह की मदद की पेशकश कर रहे हैं। इसी क्रम में फ्रांस ने भारत से बातचीत शुरू कर दिया। दोनों देशों ने कहा है, गगनयान मिशन में जाने वाले यात्रियों अत्याधुनिक उपकरण और यंत्र मुहैया कराएंगे। फ्रांस गगनयान मिशन के लिए अगले साल मिशन अल्फा जैसे उपकरण भारतीय एस्ट्रोनॉट्स को दे सकता है। आपको बता दें कि मिशन अल्फा फ्रांस द्वारा अत्याधुनिक space mission है, जिसे फ्रांस के एस्ट्रोनॉट्स थॉमस पेस्क्यू पूरा करेंगे। फ्रांस की स्पेस एजेंसी ने बताया कि मिशन अल्फा के उपकरणों पर काम चल रहा है। हालांकि इन उपकरणों के बारे में फ्रांस ने कुछ भी बताने से इनकार कर दिया है कि यह उपकरण किस तरह से उपयोग किया जाएगा और किस काम आएगा। 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस के अवसर पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए राष्ट्रीय खेल पुरस्कार प्रदान किए। गौरतलब है कि इस वर्ष पांच खिलाड़ियों को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार और 29 खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार देने की घोषणा की गई। इस कार्यक्रम में सबसे खास बात यह है कि इस बार राष्ट्रीय खेल पुरस्कार प्राप्तकर्ता को दिए जाने वाले धनराशि में बढ़ोतरी की आधिकारिक घोषणा खेल मंत्री किरण रिजिजू ने 29 अगस्त 2020 को किया। यह बढ़ी हुई धनराशि इसी साल से प्रभावी होगी। इसके तहत राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार राशि को साढ़े सात लाख रुपए से 25 लाख रुपए कर दिया गया। अर्जुन और द्रोणाचार्य पुरस्कार की धनराशि को 5 लाख से 15 लाख रुपए और ध्यानचंद्र पुरस्कार की राशि 5 लाख से 10 लाख कर दी गई। चीन की बढ़ती नौसैनिक क्षमता के साथ संतुलन बनाने के लिए भारत भारतीय नौसेना के लिए छह पारंपरिक पनडुब्बियों के निर्माण के लिए एक मेगा परियोजना के तहत पचपन हजार करोड़ रुपए की बोली प्रक्रिया सितंबर में शुरू कर देगा। इन पनडुब्बियों को भारत में रणनीतिक साझेदारी मॉडल के तहत बनाया जाएगा, जिसमें आयात निर्भरता को कम करने के लिए विदेशी रक्षा कंपनियों के साथ सहयोग करने के लिए घरेलू कंपनियों को शामिल किया गया। भारतीय नौसेना पानी के भीतर लड़ने की क्षमता को बढ़ाने के लिए छह परमाणु हमले वाली पनडुब्बियों सहित 24 नई पनडुब्बियों का अधिग्रहण करने की योजना पर काम कर रहा है। वर्तमान में भारत के पास 15 पारंपरिक और दो परमाणु पनडुब्बियां मौजूद हैं। फिलहाल 8 पीएम के इस न्यूज़ बुलेटिन में बस इतना ही। हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा हमको ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी तैयारी को एक नई दिशा देने के लिए जुड़े रहिए TARGET with Alok online institute से। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।